बिल्कुल सरकार दिम्मेदर है, बहराईच कौन सा जिला है, तबी सर्च करना गूगल पर, अगर गूगल पर सर्च करोगे तो सबसे कम revenue generate करने वाला, सबसे कम परती वेक्ति आये वाला, यानि सबसे गरीब जिला बहराईच है, और जहां गरीबी, वहां आसिक्षा, और जहा एक वेक्ति की भी हत्या हो रही है, तो उस परदेश की मुख्या की जिम्मेदारी नहीं होना चाहिए था, मैं यह जानता हूं, योगी अधित्यनाद की पुलिस, किसी भी दंगा को होने से पहले, अगर इतने strong decision वाले माने जा रहे हैं, कि बाबाजी का फैसला बड़ा तो दंगा होने से पहले क्यों नहीं रुक जाता, क्यों सीए के प्रोटेस्ट में हजारों लोग घायल हो जाते हैं, कई लोगों को गोली लग जाती है, क्यों हातरस कांड में कई लोग घायल हो जाते हैं, भाई पहले क्यों नहीं रोका जाता, भाई हातरस में क्यों बेटी विशेश को टार्गेट किया जाएगा बिलुकुल जिम्मेदारी प्रसाशन की होती है मगर यह बीजेपी की पुरानी आदत है कि उसने कभी जिम्मेदारी नहीं लिए अगर तुमारे राज्ये में कुछ घटना घटेगी तो घटने उस राज्ये का मुख्यमंत्री उस राज क्या था जब इन्दो मुस्लिम का दंगा हो रहा था तो बीच दंगे में जाके लोगों को समझाते हैं और वहां एक वेक्ति उनके मुँपे ठूख देता है तब सरदार वल्लब भाई पटेल कहते हैं कि एक भाई ने गुस्ता ठूख दिया दूसरा भी ठूख दे तो यह दो ने जिता होता है कि जो भीच ग्राउंड में जाके काम करता है यह सरदार वल्लब भाई पटेल की बातों करना जानते हैं लेकिन सरदार वल्लब भाई पटेल को नहीं जानते हैं गुजरात का दंगा हुआ मोधी जी एक्यूस्ट है मोधी जी ने बहुत साल मुगदमा प्रदेश का मुख्या यह तक नहीं कहता कि ऐसी गटना नहीं गटनी चाहिए थी जिम्मेदारी तो बहुत वाक्ट की बात है और बीजेपी मतलब दंगा बही लट तंतर से सरकार चलाने बाऻ нажए मतलब दंगा बिलकुल दंगा मतलब बीजेपी और बीजेपी मतलब दंगा जिस पार्टी का उदेगी दंगे के नाम पर होता हो कौन जानता था बावरी मस्जिद के अंदोलन और राम मंदिर के अंदोलन से पहले भारतिय जनता पार्टी को देश में दंगे कराने के बाद ही तो ये पार्टी आई लाइम लाइट में इसके बाद दूसरी बार लाइम लाइट में आती है गोदरा गांट के बाद में जब तक भीड तंत्र ना सामिल हो, साड़क पर मौजूद अंदभक्त सबसे जादा उत्तरदाई है दंगे के लिए, योगी जी कुर्सी छोड़ने तो दंगा नहीं बस सकता, क्योंकि जब बीजेपी पक्ष में थी, पक्ष में हैं, तब भी दंगा हो रहा है, जब बीजेपी की आईडिलोजी है, जो हर घर तक अंदभक्त तक पहुची है, और यह अन्दभक्त सबसे ज्यादा कहतर नागए देश के लिए, और हमें देश में अंदभक्त मुक्ष भारत बनाना होगा, इंडिया अगेंस्ट अंदभक्त है जैसे इंडिया अगेंस्ट करप्शन था इसलिए इंडिया अगेंस्ट अंदभक्त है यह अंदभक्त है जो दंगा करा रही है बना इससे पहले कोई किसी की कम्यूनिटी को टार्गेट नहीं करता था आपको लगता है कि ये दंगा करवाया जा रहा है बिल्कुल दंगा करवाया जा रहा है विचार धारा होती है मुझे अगर ये confidence आ जाए कि मैं आपको मारूंगा और मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा मुझे अगर ये पता हो कि पीछे से पुलिस मेरा support कर देगी और मैं आपको मारूंगा मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा यही विचार धारा तो दंगे की विचार धारा है दंगे में किसी एक धरम का नारा लगाना दीसरे धरम को target करना या दूसरे धरम वालों का दूसरे धरम को target करना देखो action पर reaction तो होता ही है ये बास जो सही है लेकिन पहले किसने action लिया और पहले action कौन लेगा हमेशा पहले वह जानते हैं कि थाने मजायेंगे मैनेज हो जाएगा और दूसरी यह पहली भाती जानती है कि उसकी गलती नहीं भी होगी तो भी वह दोसी करार दिया जाएगा वह चिड़ेगा क्यों तो दंगा कराने वाली आइडियोजी धर्म विशेष्की नहीं है जाजनीतिक विशेश की है और वो राजनीतिक विशेश की वचारदारा बीजेपी से सम्बंदिता है पुलिस बिल्कुल काम करती है किसी भी राजे की पुलिस हो पुलिस भी बादित होती है जब तक मैं एक बात बता रहा हूँ कि आपकी दो कम्यूनिटी का दंगा हो जा और किसी थाने को 400 RSS के लोग घेर ले और RSS की सरकार है तो पुलिस थाना दबाव में आएगा कि नहीं आएगा पुलिस अच्छे से जानती है किस कम्यूनिटी का जुलूस निकल रहा है किस पर हाट टाइट रखना है किस पर सॉफ्ट रखना है पुलिस को मालूम है और कहा जवाब देही जादा बने की पुलिस को मालूम है तो पुलिस भी मजबूर है, पुलिस हलाकि ऐसा नहीं करती है, लेकिन पुलिस राजनीतिक दवाव में रहती है, चाहे सकता किसी की हो, लेकिन मैं जड़ ढूंड़ो कि दंगा करने की विचारधारा किस की है, यूपी में इतनी सारे कांड हो रहे हैं, इतनी वारदाते हो रह तरह की हर्कत बीजेपी के साशन के आने के बाद क्यों होती है यह सवाल होना चाहिए बीजेपी नहीं थी उससे पहले भी यात्रा निकलती थी जगनात का मंदिर सोमनात का मंदिर वैश्णोदीवी का मंदिर पहले से मौझूद हैं और लोग जाते थे सरद्दा से कभी हमने क कोई यात्रा पर पत्राव नहीं सुना बीजेपी के आने के बाद क्यों सुन रहे हैं जी दुनिया भर के मंदिरें लोग जाते थे रोग अपनी स्रद्दा से जाते तो खूब तिरत यात्रा करते थे कोई आपर यह घटना गट गई प्राकर्तिक की वज़े से तोलक बात है लेकिन हिंदू मुस्लिम का कभी कम उसमें बिवाद नहीं हुआ ठेक बीजेपी के आने के बाद कैसे हो गया जी नफरत दाले नहीं थी नहीं नफरते देखो जो थी वो बीजेपी के अंदबक्त थे उनमें थी लेकिन उनकी परसेंटेज कम थी अभी तुम रात दिन टीव करने के नाम पर हिंदू को एक करने के नाम पर देश को भात रहा हम Qaldron हो जाओ फीन है लुए उनक सब्कार बीजर सबसे कम प्रती वेक्ति आए वाला यानि सबसे गरीब जिला और जहां गरीबी वहां आसिक्षा और जहां आसिक्षा जहां सिक्षा कोई मेहत्व नहीं वहां अंदवक्त समझ गए वहां बीजीपी का सपोर्टर तो वहां मिलेगा जिसकी भी हत्या हुई वो चिंतनिये हैं निंदनिये किसी एक वेक्ति की भी हत्या हो रही है तो उस परदेश की मुख्या की जिम्मेदारी नहीं होना चाहिए था मैं यह जानता हूँ योगी अधित्यनाथ और योगी अधित्यनाथ की पुलिस किसी भी दंगा को होने से पहले अगर इतने स्ट्रोंग डिसीजन वाले माने जा रहे हैं कि बाबा जी का फैसला बड़ा मजबूत है तो दंगा होने से पहले क्यों नहीं रुक जाता क्यों सीए कि प्रोटेस्ट में हजारों लोग घायल हो जाते हैं कई लोगों को गोली लग जाती है क्यों हातरस कांड में कई लोग घायल हो जाते हैं पहले क्यों नहीं रोका जा और पिर एक्शन के नाम पर क्या होगा? कम्मिनिटी विशेज को टार्गेट किया जाएगा.